आज हम बनाएंगे बहुत ही बढ़िया noodals जो हम ठेले पे खाते हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो उसको बनाने की मैं यहाँ पे आपको सारी ट्रिक्स बताऊंगी। तो हम बिल्कुल ठेले स्टाइल की noodals घर में बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी मिनटों में, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी होती है। तो बच्चे तो इसे बहुत एंजॉय करके खाते हैं। तो आइए देख लेते हैं हमें इसे बनाने के लिए किन किन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने जो नॉर्मली हर जगह अवेलेबल हो जाता है noodals का पैकेट, वो वाला पैकेट ले लिया है। जो भी आपको आसानी से मिल जाए आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लंबे वाले noodals का यूज़ किया है। तो मैंने दो पार्ट में इसको डिवाइड कर लिया है। ज़्यादा हमें इसको छोटा नहीं करना है, बस दो पार्ट में ही डिवाइड कर लेना है। तो सभी noodals को हमने डिवाइड कर लिया है। अब हमने एक कढ़ाई में पानी उबलने के लिए चढ़ा दिया है। पानी में अच्छा उबाल आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने से ये बहुत ही जल्दी से अच्छे सॉफ्ट हो जाते हैं। और इसमें मैं डाल दूँगी एक से डेढ़ टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। इससे हमारे noodals चिपकेंगे बिल्कुल भी नहीं। तो बस अब हम noodals को कढ़ाई में डाल देंगे। पानी जब बॉयल हो जाए तभी आप noodals को डालें, इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। तो यहाँ पे जो इसमें से डस्ट निकला हुआ था वो हम हटा देंगे। तो सीधे आप प्लेट से एकदम इसमें नहीं डालेंगे, हाथों से उठा उठा के ही डालेंगे, नहीं तो जो इसमें डस्ट होती है वो भी कढ़ाई में आ जाएगी। तो बस चलाते ही रहेंगे, एक बॉयल आने तक हम इसे अच्छा बॉयल कर लेंगे। तो noodals को हमें एक बॉयल आने तक ही बस पकाना है, यानी थोड़ा सा कच्चा ही रखना है। तो आप देख सकते हैं अभी ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुआ है, लेकिन बस इस स्टेज पे हमने गैस को बंद कर दिया है और हम इसको स्टेनर में छान लेंगे। तो मैंने इसका पानी गर्म वाला निकाल दिया था, ठंडे पानी से इसको अच्छे से धो लिया था। तो जो भी इसमें एक आध बूंद पानी बचा हुआ है वो भी हमने अच्छे से निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं जो थोड़ा बहुत पानी इसमें था भी वो भी हमने निकाल लिया है। तो बस प्लेट में हम इसको अच्छे से फैला देंगे, बड़ी प्लेट में ही आप इसको फैलाएं। तो मैंने इसको अच्छे से पकाया हुआ है और ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं। तो हम अब इसको रख देंगे पंखे की हवा में। अगर आपके थोड़े से स्टिकी हो गए हैं तो आप इसमें थोड़ा सा तेल लगा के रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं बीन्स ले लिए हैं और हमने यहाँ पे थोड़ा सा गाजर ले लिया है, बंधे का मैंने ज़्यादा यूज़ किया है, शिमला मिर्च ले ली है। तो दो मैंने शिमला मिर्च के बीज निकाल के इनको लंबा लंबा कट कर लिया है। बीजों को आप ज़रूर से निकाल दें। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े प्याज ले लिए हैं, इनको लंबा लंबा ही काट लिया है, कोई दिक्कत नहीं है। और दो तीन हरी मिर्चें यहाँ पे मैंने ली हैं। तो जो भी आपको वेजिटेबल्स आसानी से मिल जाए वो आप ले लें। तो बस बंधा और शिमला मिर्च ज़रूर से ही ले लें, बाकी सारी वेजिटेबल्स ऑप्शनल होती हैं। तो बस थोड़ा सा मैंने इसमें तेल डाल के प्याज को अच्छे से सौते कर लेंगे। बिल्कुल प्याज को लाल वगैरह बिल्कुल भी नहीं करना है, केवल हमें एक दो मिनट तक ही इसको क्रंची करना है।
बिल्कुल भी इनका कलर चेंज नहीं होना चाहिए और क्रंच इनका अच्छे से बना रहना चाहिए। साथ ही में हमने इसमें हरी मिर्च ऐड कर दी है, चलाते रहेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपनी तो गाजर को भी चलाते हुए अच्छे से सौते कर लेंगे, क्योंकि गाजर थोड़ा देर से पकती है तो इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। तो बस चलाते हुए हमने एक दो मिनट तक इसको अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी सारी वेजिटेबल्स। तो सभी को हमने इसमें डाल दिया है। अब हम सभी को मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को हम हाई फ्लेम पे ही यहाँ पे चलाएंगे ताकि सब्जियाँ अच्छे से क्रंची बनी रहें। सॉफ्ट तो हो ही जाए लेकिन क्रंच इनका बिल्कुल जाना नहीं चाहिए। एकदम हम इनको ज़्यादा पका लेंगे तो भी ये खाने में अच्छी नहीं लगेंगी। तो बस सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को हाई ही रखा है, एक दो मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। तो नमक ऐड करने के बाद भी हम इसको एक दो मिनट तक भून लेंगे ताकि सब्ज़ी हमारी अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाए। तो बस हमने इसको अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी सब्ज़ी अच्छे से सौते हो गई हैं। तो अब हम इस स्टेज पे डाल देंगे वाइट विनेगर। ये दो तीन टेबलस्पून के करीब है। तो मैं थोड़ी सी noodles ज़्यादा बना रही हूँ तो इसीलिए मैंने ज़्यादा डाला है। तो यहाँ पे हमने दो तीन टेबलस्पून सोया सॉस ले लिया है। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप थोड़ा बना रहे हैं तो आप यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा ही यूज़ करिएगा। तो बस सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने रेड चिली सॉस का यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने दो tablespoon red chilli sauce डाल दिया है। आपके पास टोमेटो केचप हो तो आप टोमेटो केचप भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे डाल देंगे हम ग्रीन चिली सॉस। तो ये भी दो ही टेबलस्पून मैंने डाला है। तो बस सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इन सॉसेस को डालने से हमारी जो noodles बनती है ना वो बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनती है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर इस तरीके से आप एक बार बना लेंगे ना तो आप बाहर का खाना बिल्कुल भूल ही जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी noodles बिल्कुल भी स्टिकी नहीं हुई हैं, ये बहुत ही अच्छे से अलग-अलग हैं, आप देख सकते हैं। तो बस सभी को हमने डाल लिया है। स्पैचुला की सहायता से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं तो मैंने इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा यहाँ पे गिरती है, कोई बात नहीं, गिरने दें, लेकिन हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से हमने noodles को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ज़्यादा गिरी भी नहीं है। तो बस अब हम इस स्टेज पे डाल देंगे थोड़ी सी सोया सॉस और क्योंकि मुझे यहाँ पे थोड़ा सा जो कलर चाहिए वो नहीं आ रहा था तो मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया है। आप घर में बना रहे हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, यानी जो हमने पहले डाला था उतने में ही काम चला सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के काली मिर्च डाल दी है। थोड़ी सी मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। ये केवल सिर्फ कलर के लिए ही डाल रही हूँ, तीखी नहीं होती है। आप चाहे तो उसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ठेले वाले डालते हैं तो मैंने भी आज डाल दी। तो बस सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इससे हमारी चाउमीन में जो कलर आता है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में भी। तो बस आप इसमें काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, लाल मिर्च की कोई ज़रूरत नहीं है। आप नहीं खाते तो उसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई भी मतलब दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो बस सभी noodles को हमने अच्छे से मिला लिया है और इसका हमने फ्लेम अब बंद कर देंगे। noodles हमारी बिल्कुल तैयार हो गई। आप देख सकते हैं सर्व करने से ही कितनी खिली खिली, कितनी बढ़िया हमारी noodles बन के तैयार हुई है। तो सभी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। आपको देखने से ही लग रहा होगा कि ये बिल्कुल भी चिपकी चिपकी नहीं है और ओवर कुक हमने इसको बिल्कुल भी नहीं किया था, तो इसी कारण से ये दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो बस लीजिए हमारी noodles बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। तो बस इसी तरीके से आप भी बनाइए, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो बच्चों को तो ये हमेशा ही फेवरेट रहती है, तो मैं कभी भी ठेले से या रेस्टोरेंट में नहीं जाती हूँ, बस इसी तरीके से घर में बना के अपने बच्चों को देती हूँ। मेरे बच्चे बहुत ही एंजॉय करते हैं। तो बस आप भी बिना देरी किए हुए ही इन्हें घर में आसानी से बना सकते हैं, बिना किसी झंझट के। तो आपने देखा ही है इसको बनाने में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आती है, बहुत ही आसानी से ये घर में बन के तैयार हो जाती है। बस घर के कुछ ही सामान से हमारी इतनी प्यारी noodles, इतनी टेस्टी, यकीन मानिए फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी बनती है। जब भी आप इसको बनाएंगे तो आप बिल्कुल मार्केट से noodles लाना या खाना बिल्कुल ही छोड़ देंगे, क्योंकि जब हम घर में ही इतनी बढ़िया बना लेंगे तो मार्केट जाने की ज़रूरत ही क्या है। तो फ्रेंड्स आप अपने घर में पार्टी, बर्थडे या कोई भी फंक्शन छोटे-मोटे करते हैं तो उसमें बच्चे तो आते ही हैं। तो बस आप इस तरीके से noodles को बनाइए और अपनी पार्टी में खूब एंजॉय करिए। तो बस मैं इसमें से थोड़ी सी डाल दूँगी इसके ऊपर से टोमेटो केचप। तो बस हमने टोमेटो केचप को डाल दिया है। तो आप देख सकते हैं टोमेटो केचप डालते ही इसका बिल्कुल ही अलग टेक्सचर आ गया है। तो बस आप भी इसे बनाइए, एंजॉय कीजिए।
तो ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। जब भी आप इसे बना के खाएं तो अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि जब भी आपने इसे बना के खाया तो आपको खाने में कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय। आप अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। So friends bye bye.